नमस्कार दोस्तो मैं प्रमोत कुमार सैने अपने यूट्यूब चैनल मैं अधसे अलारंपर आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम नमबर सिस्टम संग्या पद्यति की पहली वीडियो बना रहे हैं दोस्तो और सुरू कर रहे हैं कुछ बेसिक क्यूशन जो मैं एक्जाम की दरिश्टी कौन से बहुत इंपोर्टेंट है और कुछ ही समय में हो जाते हैं चलिए सुरू बात करते हैं पहले से भाग देने पर क्या सेस्फल आएगा दोस्तो इस टाइप की क्यूशन पी ऐसे सीन हमसे बहुत पार पूछे हैं और कैसे इसको दो सेगड में कर लें देखिए आप हमेशा इस बड़ी संख्या को ध्यान ना दें आप दें दूसरे नंबर पर जो संख्या यह है ठीके दो 11 से जग्रा भाग देना 11 दूनी 20 जया मैं 25 को भाग दूगो 11 से तो 11 दूनी 20 2 बठ तो पुरा-पुरा कटेगा कितना यह ब både ठेगा तीन अल बचेगा दोस्तो आपने तीन पे टिक कर दिया बस इतना सा समय आप इसको इसको भाग देक देख लिया करो बस जितना अ किसी स संख्या को 29 से भाग दें तो सेसफल क्या आएगा बहुत इजी दोस्तों हमें तो बस किवली संख्या का ध्यान रखना है 29 से भाग दें 29 दूनी 58 29 दूनी 58 कितना एक्स्ट्रा है 5 एक्स्ट्रा है 5 सेस बचा बस यही आंसर है संख्याक ने बहुत वारियं सेवाल हमसे पूछे हैं आगे देखें दोस्तों किसी संख्या को 56 से भाग देने पर 23 आता है यदि उसी संख्याकोodsodsodsods Marshall कि आ हेगा बलिए भाग दे कदेख़ी है आट दूनी सोला आट तिया चौविस ठीक है आट तिया चौविस चौविस से कितना एक्ष्ट्रा है पांच पांच ही सेस बचेगा तो पांच इसका अंसर आ गया देखे कुछ कोई पैन नहीं कुछ नहीं करना बस खली थौट प्रोसेस पर भाग देके देख लेनी है स्वेम तो हमने क्या देखना है मित्र सेस को आट चाभी से सेघपर हैं किया तीन बार तो पाड़ा नहीं जा सकता ऑके सिखेवान है नो अगले क्रिशन देखते हैं दोस्तों इनकी शोटर वे सीखते हैं इस्टार का नियुंता मान क्या रखा जाए कि चार पांच एक स्टार छे जीरो नौ से पूरी तरीके से विभाचित हो जाए नौ से पूरी तरीके से कड़ जाए तो मित्रो नौ के डिवीजिबिलिटी टेस्ट 11 के डिवीजिबिलिटी टेस्ट हमारे याद बहुत होने चाहिए हमारे याद जरूर होने चाहिए इनका तरी भाजित माने जाएगी जब उसके सभी अंकों का योग भी नौ से कटेगा ठीके दोस्तों जैसे पूर इक्जाम्पिल अठारा नौ से कटती है तो आठर एक नौ योग भी कटता है जैसे चबवन है नौ से कटती है लेकिन पांच और चार को भी जोड़ें तो भी नौ पहले नौ बनाते हैं जहां भी नौ बने उसको नौ बनाके कट दो ठीक है छे और तीन भी नौ बनता है कट गया दोस्तों अब यहाँ पर बचा एक और ठीक है एक इस्टार और जीरो जीरो में एक जोड़ा तो एक ही है तो श्टार की जगे ऐसा मैं क्या रखो कि अब नौ बन जाए तो मित्रों एक तो हमारे पास है इस्टार की जगे में क्या रख दू दोस्तों आठ एक और आठ नौ से कट जाएगा फिर यह तो यह इसका आंसर आगिया नौ के डिविजिबलेटी रूल हमने यहां पर फॉलो किया इसमें भी देखें मित्रों पांच चार तीन दो स्टार साथ नौ से विभाजित हो तो इस्टार के इस्थान पर क्या अंक आएगा इसको देखते हैं पिर से देखेंगे मित्रों 5 पांच चार नौ सी नौ बना और कट गया दोस्तु यह पर भी देखेंगे साथ और दो कट गया मित्रों यह भी हो गया अब तीन और retiring स्थान पर क्या एकि और नौ बन जाए तो तीन तो हमारे पांदए स्थान है छे और यहां पर रगदिस् 66709 में जोड़ा जाए तो योगफल 9 से विभाजित हो जाए दोस्तो क्या जोड़ेंगे तो 9 से विभाजित होने के लिए अंको किसी भी संख्या के अंको का योग या तो 9 हो, 18 हो, 27 हो, 36 हो, 54 हो, 45 हो, 38 हो यानि कि 9 से डिविजिवल हो तो दोस्तो इसका देखो 6 और 7, 13, 13 और 9, 22 ये तो नहीं कटता इसका मतलब कुछ ऐसा जोड़ा जाए दोस्तो ताकि वो 27 तो होई जाए कम से कम तो 22 और 5, 27 इट मिंस दोस्तो इसमें क्या जोड़ा जाए? 5 एड़ किया जाए ताकि ये 9 से कट जाए तो क्या अंसर हुआ? 5 अब 11 का डिविजिबिलिटी रूल देखे दोस्तो ग्यारा का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहलाता है? कि कोई भी संख्या तब कटेगी दोस्तों जब उसके वी समिस्थानों पर आने वाले अंकों का योग समिस्थानों पर आने वाले अंकों के योग के बरहाबर हो जैसे एक और तीन पर दोनों को जोड़ा तो दो आया और समिस्थान याने की दूसरे पर भी दो लिखा था एक और example से समझें, जैसे 1331, यह 11 का घन है, देखें दोस्तों, इन दोनों का जोड़ भी 3 और 1 चार, और यहां भी 3 और 1 चार, जब मैंने पहले और तीसरे अंकों को जोड़ा, तो योग 4, जब मैंने दूसरे और चोथे स्थान पर आने वाले अंकों को जोड़ा, तो 4, एक तो यह, दूसरा क्या है, यह अंतर 11 आजाए, दोस्तों यह अंतर क्या आजाए, 11, जैसे समझते हैं इस बात को, तो यह कहते है, स्टार 381, 11 सी विभाजित हो, तो स्टार के स्थान पर क्या आएगा, मित्र, स्थान के स्थान पर क्या आएगा, तो देखें, मैं यहां पर ऐसा क क्या रख दो को जोड़े और इसको भी जोड़े फिर आठ को रुसंख्या को जोड़े और तीन को जोड़े तो या तो अंतर जीरो बन जाए या अंतर ग्या रहा जाए तो मित्र हम यहाँ पर क्या रख लेंगे हम यहाँ पर रखेंगे साथ इस्टार की जंग हम क्या साया साथ को हम टिक करेंगे साथ से हमें माक्स मिलेंगे दोस्तों स्टार की जगे क्या आया साथ आई होप आपको समझ पर यहां पर भी देखें यह संख्या भी 11 से विभाजित है तो स्टार के स्थान पर क्या आएगा यहां पर भी देखें वही चीज पहले और तीसरे का जो अब समिस्थानों पर आने वाले इंकों को जोड़ें दोस्तों यह समिस्थान के दूसरा चौता चटा तौत कितना बैठ गया तो चार औरnam साथ और साथ चौदा चौदा और आठ दोस्तों कितना हो गया बाइस चौदा और आठ बाइस देखे चार तीन साथ और साथ चौदा और आठ बाइस यानि कि नीचे भी बाइस लाना है अब हमने ठीक है देखेंगे तो आठ और दो दस या क्या इस्थान पर यहां पर क्या र आया है या तो option में 12 होता हमारे लिए कि आठ दो दस और इस्टार की जंग बारे रख दें लेकिन अंक तो एक ही आना है तो इसका मतलब अगर 12 नहीं जोड़ सकते तो अंतर 11 कर लें तो मित्र इसका दिक तरीका देखें सब ऐसे सी मेंस में बूचा ये भी हमसे तो कितना 11 हो जाएगा और 12 में से 11 गया 11 बचा तो यानि कि क्या अंसर है हमारा एक इसका आंसर है अगले क्यूशन को देखो दोस्तों साथ तीन आठ एच छे एग 11 से विभाजित है तो एक आमान दोस्तों हमें बताना है चलिए देखेंगे यहां पर भी देखें मित्र साथ और आठ 15 और 6 21 ठीक है हमें तरफ 21 बैठ गया जब हमने विसम इस्थान पर आने वाले अंकों का योग किया अब सम इस्थानों पर देखेंगे दोस्तों 3 A और A अब यह तो कुछ हमें पता नहीं यह तो हमें इस फाइंड करना यहां पर जैसे उपर 3 7 8 15 और 6 21 बनाना है नीचे भी जगे में क्या रख सकता हूं 9 और बराबर बैठ जाएगा 21 और 20 I hope समझ पाए आप ठेक है दोस्तों चलिए और देखते हैं इस प्राइप के कुछ कुछ कुशन को अगला कुशन देखो दोस्तों चार तेन दो पी वन नौ से विभाजित होने वाली एक संख्या है तो ऐसी सिच्विशन में पी का मान क्या आएगा पी की वैल्यू क्या होगी तो दोस्तों नौ से डिविजिबलेटी का रूल तो अभी पिछले कुशन में आपने देखा है जहां भी नौ बन रहा हो सबसे पहले उसको आप काट दीजिएगा तो देखे चार तीन साथ और दो नौ यह नौ बन गया मित्र यानि के कट गया है नौ से विजिबल हो गया अब पी की वैल्यू ऐसे क्या रखे है और एक के साथ उसको जोड़ें कि वह नौ से कट जाए तो दोस्तों आपको पी की वैल्य हो तो एक आमान ग्यात करो तो मित्रों वही देखेगा पहला तीसरे और पांचवे स्थान पर आने वाले अंकों का योग यानि कि विसम इस्थानों पर आने वाले अंकों का योग सम इस्थानों पर आने वाले अंकों के योग के बराबर बैटना चाहिए यानि कि दूसरे और चौते स्थान पर आने वाले अंकों के योग के बराबर, तो वह 4 और 5 नो और 2 ग्यारा बना है दोस्तों, उपर इधर देखेगा, 3 और एक hall报 क्या रखों? 3 और 8 ग्यारा तो आपने किस पर टिक की हैं? 8 पर टिक की है दोस्तों, तो भई पहले तो वो संख्या ही सोच लो, अब एक समान के थोड़ा ना सोच नहीं है, आपकी एप्रोच पावर आपकी सोचने की छमता होनी चाहिए, कि 5 से भाग देने पर 3 से छोड़ा, इसका मतलब 8 है वो, क्योंकि 8 को भाग दो 5 से, 5 इकन 5, कितना से इस बचा, 3, तो इस संख्या के वर को 5 से, इसका वर कितना है मतलो, 64, 64 को करा आप 5 से भाग दोगे, तो क्या से साइगा, 4 से साइगा भी, 12,50, 5 से ये, ठीक है, 60 तक कवर हो जाएगी, 12,50, कितना एक्ष्ट्रा है, 4 एक्ष्ट्रा है, यानि किसका अंसर क्या था, 4 था, I hope so much price type के question भी आप, चल कोई होना चाहिए, यदि कोई संख्या 11 एवं 13 से विभाजित होती है, यदि कोई भी इस नंबर हो, वो बड़ा हो, छोटा नंबर हो, वो 11 और 13 दोनों से विभाजित होता है, तो वह है अनिवारी रूप से विभाजित होगी, वही संख्या अनिवारी रूप से किस से संख्या को प्राइं में नबर से अभाज गुनंखड हो उसे अलग अलग विभाजित हो तो वह उनके गुणनफल से बी जरूर भी भाजित होगी वो उनके गुनन फल से भी जरूर विभाजित होगी इस means इसका option ठीक है C पर आप टिक करेंगे कि वो ही संख्या जो 11 और 13 से अलग अलग विभाजित होती है पकी बात वो इनके 11 और 13 के गुनन फल से भी विभाजित होगी ठीक है आगे क्यूशन यह कहते इनके गात 15 यह – 1 किससे भी भाजित है दो तो यह भी बताना हमने तो हम क्या देख रहे है पर उनके गात 15 तो एक के घात – 15 लिख सकते हैं जब भी आपको कही लिखा दिख है कि X की घात एन – A की घात एन और न क्या होना चाहिए यह विसम number, we sum number होना चाहिए, n बराबर we sum number होना चाहिए, तो दोस्तो ये हमेशा इनके gap से विभाजित होती ये किस से विभाजित होती हमेशा x minus a से विभाजित से विभाजित ये rule है, मैं prove भी कर सकता हूं इस बात को, ठीक है दोस्तो मैं prove कर सकता हूं उनन्चस की घात 15-1 था तो 1 की घात भी 15 लिख दिया आपने यदि यहाँ पर X है यह A है इनकी घात N और N कर दिया हमने तो हमेशा दोस्तों यह जो आधार में लिखे हैं इनके अंतर से यह संक्या विभाजित होगी यानि की उनन्चस में से गया 48, 48 से विभाजित होगी चलिए आप्सन में 48 नहीं था आप्सन में 48 नहीं था तो 48 का गुननखंड 8 तो था दोस्तों 48 को लिख सकते हैं 8 और 6, 8 गुना 6 तो यह संक्या 8 से विभाजित होगी चलिए बताओंग अब इस बात को में अब देखो मित्र यहाँ पर पहुंचो, इस पाद को यहाँ पर भी देखो, अब यह मैंने लिख दिया, पचास की घाद 20, माइनस वन की से भी भाजित होगी, तो भई पचास की घाद 20, और यहाँ वन की घाद भी 20 में लिख सकता हूं, तो मित्र आप ध्यान रखें, X की घा घाद N, माइनस A की घाद N, यदि N बराबर सम संख्या हो जाए, N बराबर क्या हो जाए दोस्तों, सम संख्या, तो यह जो नंबर होता न, यह नंबर, यह हमेशा, यह पूरा का पूरा फंक्शन का जो मान आएगा इसके, वो X प्लस A, और X माइनस A, दोनों से भी भाजित ह होता है, देके सम, घाद अगर संख्या है, तो आधार में X प्लस A, जिसको आपने यह माना है यह यह बाल दोनों के एक बर िनके अंतर से भी भी भाजित होगा, और इम के योग से भी भी भाजित होगा, कहने का मतलब, दोस्तों, यह जो संख्या है, यह 50 और एक वन से भी क्या वन नहीं होना चाहिए था क्योंकि एक ही तो होगा ना। अब एक बात की पुष्टी भी कर लेते हैं इस बात की दोस्तों। चलो दोस्तों, इस बात को deeply समझते हैं। इस बात को deeply समझते हैं। चलिए, कि X की घात N माइनस A की घात N, यदि संखिया यहाँ पर लिखी हो, और N एक विसम संखिया हो, यानि कि इन की घात विसम हो, एक हो, एक एक हो, तीन तीन हो, पांच पांच हो, साथ साथ हो, नो नो हो, ग्यारा ग्यारा हो, कुछ भी हो, विसम हो, तो यह हमेशा X माइन नीयूं हम 2 रख लें कितना रखलें दोस्तों दो तो किया हो ना सब से ll basic नदिया है सबसे नहां तो किसका दोस्तों क्या हुआ है निकि किस घ्रफ right शब्रक्राइब खानली यहां थैब इसकी घात आप क्या रख रखेंगा विश्म रखbnू ए और ये दो की घात भी दोस्तों आपने क्या रखेती है अब देखना ही के फिर से इनके अंतर से कटता है के नहीं फिर से इनके अंतर से कटेगा तो इस बार क्या आएगा ये पांच पंजे, 25 पंजे, 125 आया दोस्तों, और ये कितना आया, आठ आया, तो देखना, या इनके अंतर से इकटना चाहिए, फिर से ये 3 से ही कटना चाहिए, तो कितना बचा दोस्तों, 15 में से 8 गया, 7 बचा, 1 और 1, देखें फिर से ये किस से इकटेगा, 3 से इकटेगा, तीन से ही कटता है, कि तीन तिया नो, तीनन, सत्ताइस, तो कहने का मतलब, यहाँ पर जब घात विशम हो, चाहे आप पांच रखके देख लो, तो तो यह केवल इनके जो आधार में लेखे, इनके बेस के अंतर से ही कटता है, चलो यह दो संखे हम यहाँ पर लेके देखते है के पांच और दो लेके देखते हैं, इनके घात इस बार सम रखो, दो दो रखो दोस्तों, तो देखेंगे इनके योग और इनके अंतर दोनों से कटेगा यह, योग और इन दोनों के योग और इन दोनों के अंतर दोनों से कटेगा, इस बात की पुस्टी भी कर लेते हैं, क पाच और दो 7, 7 से 22 कटता है और 5 मैं से 2 गया, 3 से 22 कटता है यानि कि इनके योग से भी कटता है और इन डोनों के अंतर से भी कटता है इस पात की पुष्टी और करने के लिए और लिखें आप ऐसे करें चलिए इस बार 4 रखके देखें, दोस्तों क्या रखके देखेंगे, आप 4, चार रखके देखें नहीं घात, तो क्या बनेगा भी, 625, और दोस्तों ये कितना बनेगा, 16, तो कितना आया, 609, 609 बचा, अब 609 क्या होना चाहिए, 5 और 2, 7 से भी कटना चाहिए, और 5 में से 2 ग साथ 49, तो इस बात की बारे की ये है, कि यहाँ पर कुछ भी क्यो नहीं हो, अगर घहत, मित्र, घहत लिखी है विसम, तो केवल इनके अंतर से खटेगा, घहत लिखी है सम, तो इनके योग, और इनके अंतर, दोनों से कटेगा, दोस्तों इस बात का आप स्क्रीन साट लेकर के बारे की से समझेगा इस पर मैंने दो क्यूशन भी की हैं तो आज की वीडियो में बस मैं यही तीन टेफ टाइप आपको समझाना चाहरा था और आई होप यह चीजे आपको समझ में भी आए दोस्तों इसकी अगली वीडियो के मैं कुछ नए क्यूशन के साथ आपसे मिलू होगा यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें दोस्तों चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें अगली वीडियो में मिलते हैं मित्रों चलिएगा अपना ख्याल रखेएगा